So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Oppo Reno 10 Pro and Oppo Reno 10 Pro Plus में आप DPI कैसे चेंज करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। DPI change करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जाना होगा सेटिंग्स में, देन आप क्लिक करेंगे एडिशनल सेटिंग्स पे, ठीक है। देन आपको स्क्रॉल डाउन करके डेवलपर ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा। एंड अगर आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शंस शो न करे तो आपको इसे इनेबल कर लेना है। इनेबल कैसे करते हैं इस टॉपिक के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया है, ठीक है। अब डेवलपर ऑप्शंस में आने के बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम रहता है स्मॉलेस्ट Width. सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। डिफ़ॉल्ट अभी हमने इसको रखा है 360 में, तो आपको जैसा भी DPI रखना होगा सिंपल आप उसे रख सकते हैं। काफ़ी लोगों का डाउट रहता है कि हम ये करते तो कितना रखे, गेमिंग करते तो कितना रखे, पर्सनल यूज़ के लिए कितना रखे। तो देखिए पर्सनल यूज़ के लिए तो डिफ़ॉल्ट ठीक है, बट अगर आप लोग गेमिंग वगैरह करते तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। सो टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.